हेलो दोस्तों, फिर से एक बार स्वागत है आपका हमारे चैनल के नए वीडियो में। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर सागर। तो दोस्तों, आज आपके साथ शेयर करने वाले हैं 1200 स्क्वायर फीट में बनाए हुए नक्शे के बारे में। इस प्लॉट की साइज 30 फीट बाई 40 फीट रहने वाले ही फार्म हाउस का डिजाइन रहेगा। इस प्लॉट के चारों तरफ से वेंटिलेशन दे सकते हैं क्योंकि ये खेत में बनाया जाने वाला है। तो इसमें हमने टू बी का डिजाइन किया हुआ है। काफी खूबसूरत नक्शा यहाँ पे हमने आज बनाया हुआ है जो कि आज आपके साथ शेयर करेंगे। नक्शा वास्तु के हिसाब से रहने वाला है। अगर आपको भी आपके हिसाब से नक्शा या थ्री डी बनाना है, ऊपर हमारा नंबर दिया हुआ है, नंबर से आप संपर्क करके आपके लिए नक्शा या थ्री डी बना सकते हैं। दोस्तों, ईस्ट फेसिंग प्लॉट के हिसाब से यहाँ पे डिजाइन किया गया है। तो यहाँ पे आप सामने की तरफ देख सकते हैं बरामदा मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे मेन डोर रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे आपका ड्राइंग हॉल रहेगा 12 फीट बाई 13 फीट 8 इंच का। काफी स्पेसेस यहाँ पे आपको मिल जाता है। यहाँ पे आपको सीटिंग का अरेंजमेंट देखने को मिलता है। वेंटिलेशन आप देख सकते हैं किस तरह दिया गया है। देन उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाती है टीवी यूनिट का प्रोविजन। आगे चले जाते हैं तो आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं डाइनिंग स्पेस रहेगा जिसकी साइज आठ फीट चार इंच बाई चौदह फीट चार इंच रहेगी। इसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है सीढ़ियाँ घर के अंदर से डिजाइन की हुई, इस तरह घूम के ऊपर की मंजिल पे जा सकते हैं। और सामने की तरफ यहाँ पे हमने साउथ ईस्ट में डिजाइन किया हुआ है किचन। किचन की साइज रहेगी बारह फीट दो इंच बाई दस फीट छह इंच रहेगी। किचन का वर्किंग प्लेटफॉर्म यहाँ पर रहेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं साढ़े तीन फीट वाइड का यहाँ पे हमने वॉश एरिया डिजाइन किया हुआ है। यहाँ पे किचन को कनेक्टेड स्टोर रूम मिल जाता है। स्टोर रूम की साइज सात फीट छह इंच बाई छह फीट दो इंच रहेगी। विंडो यहाँ पे रहने वाली है स्टोर रूम के लिए। देन गाइस आगे यहाँ पे देख सकते हैं सेपरेट टॉयलेट बाथरूम हमने यहाँ पे डिजाइन की हुई है। डब्ल्यूसी रहेगा जिसकी साइज रहेगी चार फीट बाई तीन फीट छह इंच। बाथरूम की साइज सात फीट छह इंच बाई चार फीट रहने वाली है। बैक साइड आपको दो बेडरूम मिल जाते हैं, दोनों की साइज लगभग सेम रहने वाली है। फर्स्ट नंबर का बेडरूम यहाँ पे डिजाइन किया हुआ है, ग्यारह फीट नौ इंच बाई तेरह फीट रहेगा। यहाँ पे आपका डबल बेड रहेगा। अलमीरा का पोर्शन यहाँ पे हमने डिजाइन किया हुआ है। बैक साइड जाने के लिए यहाँ पे आपको एक डोर मिल जाता है। देन उसके बाद सेकंड नंबर का बेडरूम यहाँ पे डिजाइन किया गया है जो कि आपका मास्टर बेडरूम रहेगा, बारह फीट बाई तेरह फीट का रहेगा। इसको अटैच टॉयलेट यहाँ पे आप देख सकते हैं। टॉयलेट की साइज तीन फीट दस इंच बाई सात फीट छह इंच रहने वाली है। तो दोस्तों, इस तरह हमने तीस फीट बाई चालीस फीट में टू बी एच के का वास्तु के हिसाब से नक्शा डिजाइन किया था। अगर आपको इसका थ्री डी एलिवेशन देखना है तो कमेंट करके जरूर बताइए। आने वाले वीडियो में आपको इसका थ्री डी व्यू हम दिखा देंगे किस तरह हमने इसका एलिवेशन डिजाइन किया था। तो दोस्तों, आपको डिजाइन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। Thank you for watching guys.